Hello friends, welcome to student go. आज के इस विडियो में हम बात करने वाले हैं उन सभी सरकारी नौकरी के बारे में जिनके लिए हम अप्लाई कर सकते हैं 12th पास करने के बाद। तो इससे पहले हमने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें हमने सेम इसी टॉपिक पर बात किया था। वो इस वीडियो का फर्स्ट पार्ट है। उसमें हमने आपको पांच ऐसे Government Jobs बताए थे, पांच ऐसे सरकारी नौकरी बताई थी जिनके लिए आप बारहवीं के बाद तैयारी कर सकते हैं। तो इस विडियो में हम आगे के पांच और Government Jobs के बारे में बात करने वाले हैं। तो अगर आपने अभी तक इस विडियो का फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करके आप फर्स्ट पार्ट देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस विडियो को और जानते हैं बारहवीं के बाद किए जाने वाली सरकारी नौकरी के बारे में। इसके बाद अगला गवर्नमेंट जॉब है एसएससी स्टेनोग्राफर का। एसएससी स्टेनोग्राफर में भी दो ग्रुप होते हैं, एक तो होता है ग्रुप सी और दूसरा होता है ग्रुप डी। तो इसके लिए एलिजिबिलिटी दी गई है 12th पास किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से। स्टेनोग्राफर के जॉब के लिए भी मेल या फीमेल दोनों लोग ही अप्लाई कर सकते हैं और ये एग्ज़ाम भी एसएससी द्वारा कंडक्ट कराया जाता है, यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा कंडक्ट कराया जाता है। और यहाँ पर पोस्ट नाम दिए गए हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि स्टेनोग्राफर में भी दो पोस्ट होते हैं, एक तो ग्रेड सी होता है और एक ग्रेड डी होता है। ग्रेड सी में जो एज लिमिट है वो 18 से 30 है। इसमें सैलरी आपको मिल सकती है 9300 से लेकर के 34,800 तक और आपका ग्रेड पे होगा 4200। इसके बाद ग्रेड डी के बारे में यहाँ दिया हुआ है, तो ग्रेड डी की एज लिमिट है 18 से 27 वर्ष। सैलरी दिया हुआ है 5200 से लेकर के 20,200 तक। ग्रेड पे इसका है 2400। और इसका जो एग्ज़ाम का मोड है इसमें आपका रिटन एग्ज़ाम भी होता है और साथ में स्किल टेस्ट भी होता है। और एक स्टेनोग्राफर का काम होता है speech writing, helping in public relations, press conference, तो ये सभी स्टेनोग्राफर का काम होता है। तो चलिए जानते हैं नेक्स्ट गवर्नमेंट जॉब के बारे में। इसका नाम है यूपीएससी एससीआरए। इसका पूरा नाम है union public service commission special class railway apprentices. ये जो एग्ज़ाम है ये नेशनल लेवल पर कंडक्ट कराया जाता है और यूपीएससी इसे कंडक्ट कराती है। ये एग्ज़ाम मैकेनिकल इंजीनियरिंग के भारतीय रेलवे सेवा में क्लास वन ऑफिसर के पोस्ट पर हायर करने के लिए कराया जाता है। तो चलिए जानते हैं इसके एलिजिबिलिटी के बारे में। इसके लिए आपको टेन प्लस टू यानी कि 12th पास होना ज़रूरी है और अगर आपके पास किसी भी इंस्टीट्यूट से कोई भी बैचलर डिग्री है तब भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये एग्ज़ाम साल में एक बार होता है और इस एग्ज़ाम का जो मोड है वो ऑफलाइन मोड है। तो यहाँ पर हम जान लेते हैं इसके सैलरी के बारे में। आपकी सैलरी होगी 9000 से लेकर के 13000 के बीच। आगे दिया गया है एज लिमिट, तो आपकी एज होनी चाहिए 17 से 21 वर्ष के बीच।
नेक्स्ट गवर्नमेंट जॉब है रेवेन्यू डिपार्टमेंट का। रेवेन्यू डिपार्टमेंट में एक जॉब मैं आपको बताती हूँ सबसे पहले विलेज अकाउंटेंट ऑफिसर का। विलेज अकाउंटेंट ऑफिसर ये एक प्रशासनिक सरकारी पद है जो कि भारत के ग्रामीण इलाकों में होता है, जो भी गांव एरिया होता है उनमें होता है ये पोस्ट। इसके लिए आपके पास एलिजिबिलिटी होना चाहिए 12th पास। सैलरी आपको मिलेगी 21,400 से लेकर के 42,000 तक। एज लिमिट आपकी होनी चाहिए 18 से 35 वर्ष और इसमें भी पहले आपको एग्ज़ाम देना होगा। रिटन एग्ज़ाम के बाद होगा आपका इंटरव्यू। जब आप इंटरव्यू क्लियर कर लेते हैं फिर आपको विलेज अकाउंटेंट ऑफिसर के पोस्ट पर नौकरी मिल जाएगी। इसके अलावा एक और पोस्ट है रेवेन्यू डिपार्टमेंट में 12th पास के लिए, वो है लैंड सर्वेयर का। लैंड सर्वेयर का काम होता है प्रॉपर्टीज़ का एग्जैक्ट मेजरमेंट करना और सीमाओं का निर्धारण करना, बाउंड्रीज बनवाना। तो यहाँ पर इसके लिए एलिजिबिलिटी है 10th pass, 12th pass, diploma, BTech, BE. तो 12th वाले भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा बाकी और सभी यहाँ दिए हुए हैं 10th, diploma, BTech, BE. अगर आपके पास बैचलर डिग्री है तब भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट इसमें 18 से 65 ईयर्स का दिया हुआ है। फिर है सैलरी। सैलरी होगा आपका 5000 पर मंथ। इसमें आपका पहले रिटन एग्जाम होता है और उसके बाद होता है इंटरव्यू जो कि आपको क्लियर करना होता है, फिर आपको लैंड सर्वेयर के पोस्ट पर जॉब मिल जाती है। इसके आगे हम जानते हैं एनडीए जॉब के बारे में। एनडीए मतलब नेशनल डिफेंस एकेडमी। एनडीए का ये जो एग्ज़ाम है ये नेशनल लेवल का एग्ज़ाम होता है जो कि यूपीएससी द्वारा कंडक्ट कराया जाता है। यूपीएससी पूरा नाम है यूपीएससी का union public service commission. NDA के एग्ज़ाम जो होता है वो एयरफोर्स, आर्मी और नेवी में भर्ती के लिए कराया जाता है। इसका एग्ज़ाम भी दो स्टेज में होता है, एक तो होगा आपका रिटन टेस्ट और दूसरा होता है आपका इंटरव्यू। तो आइए इसके बाद जानते हैं इसके एलिजिबिलिटी के बारे में। तो एलिजिबिलिटी में आपका 12th पास होना ज़रूरी है। एज लिमिट आपकी होनी चाहिए 16 वर्ष से लेकर के 19 वर्ष तक का। हाइट यहाँ पर दिया हुआ है, अगर आप आर्मी में जाना चाहते हैं फिर तो आपकी हाइट होनी चाहिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर्स। अगर आप एयरफोर्स में ज्वाइन करना चाहते हैं फिर आपकी हाइट होनी चाहिए एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर्स। इसके बाद दिया हुआ है सिलेबस। एनडीए यानी कि नेशनल डिफेंस एकेडमी का जो भी सिलेबस होता है वो सीबीएसई के क्लास 12th पर बेस्ड होता है। और एनडीए में जाने के लिए आपके पास कोई भी हेल्थ इश्यू नहीं होना चाहिए। और एनडीए में केवल वही लोग अप्लाई कर सकते हैं जो अनमैरिड मेल कैंडिडेट्स हैं। अगर आप मेल कैंडिडेट्स हैं लेकिन आप मैरिड हैं तब आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते, और अगर आप फीमेल कैंडिडेट्स हैं तब भी आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। तो आइए इसके बाद हम जान लेते हैं नेक्स्ट जॉब। ये जॉब है रेलवे डिपार्टमेंट का, रेलवे ग्रुप सी और ग्रुप डी का।
ग्रुप सी में भी दो तरह के पोस्ट होते हैं, एक तो टेक्निकल और दूसरा होता है नॉन टेक्निकल। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ पोस्ट के बारे में बता देती हूँ। सबसे पहला पोस्ट है असिस्टेंट लोको पायलट का, फिर है एक्ट अप्रेंटाइज, फिर है apprentice, trade apprentice and clerk, paramedical staff nurse various post, TC और टीटीई का। असिस्टेंट लोको पायलट के लिए एलिजिबिलिटी होती है टेंथ प्लस आईटीआई या फिर डिप्लोमा। अगर आपने टेंथ के बाद आईटीआई या फिर डिप्लोमा करा है तो आप असिस्टेंट लोको पायलट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपकी जो एज होनी चाहिए वो 18 से 30 वर्ष के बीच होनी चाहिए। और ग्रुप डी में भी ऐसे पोस्ट हैं जिनमें 12th पास स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। फिर बात कर लेते हैं ट्रेड अप्रेंटाइज एंड क्लर्क के लिए, तो इसमें भी 12th पास स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। और paramedical staff nurse various post, इसमें भी 12th पास की ज़रूरत होती है। और अगर आप ग्रेजुएट या फिर पोस्ट ग्रेजुएट हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और अगर अप्रेंटिस की बात करें तो इसमें एलिजिबिलिटी होती है टेंथ या फिर आईटीआई। अगर आपने टेंथ करा है तब भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और अगर आपने आईटीआई करा है तब भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक्ट अप्रेंटाइज में भी सेम एलिजिबिलिटी है, टेंथ या फिर आईटीआई। टीसी यानी कि टिकट कलेक्टर, इसमें आपका 12th पास होना ज़रूरी है। एज लिमिट वही है 18 से 29 वर्ष का, और जो रिजर्व्ड कैटेगरीज हैं उनको एज रिलैक्सेशन मिलता है। टीटीई यानी कि ट्रैवलिंग टिकट एग्जामिनर, इसमें आपका एज 18 से 30 वर्ष के बीच होना चाहिए और जो क्वालिफिकेशन है वो 12th पास होनी चाहिए। मार्क्स आपके 50% होने चाहिए। इसमें आपका एग्ज़ाम होता है पहले रिटन एग्ज़ाम और उसके बाद होता है इंटरव्यू। तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, मेल या फीमेल दोनों ही कैंडिडेट्स इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इस विडियो में हमने जाना 10 ऐसे सरकारी नौकरियों के बारे में जिन्हें आप बारहवीं पास करने के बाद कर सकते हैं। तो मैं एक बार फिर से आपको सभी Government Jobs के सिर्फ नाम बता देती हूँ, क्योंकि वीडियो में मैंने आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी है। लास्ट में मैं आपको एक बार फिर से सभी दसों Government Jobs के नाम बता देती हूँ। फर्स्ट नंबर पे हमने जाना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के बारे में, सेकंड में हमने जाना है पुलिस डिपार्टमेंट के बारे में, थर्ड में हमने जाना है एसएससी एलडीसी यानी कि लोअर डिवीज़न क्लर्क के बारे में, फोर्थ नंबर पे एसएससी एमटीएस यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ, फिफ्थ नंबर पे है एसएससी सीएचएसएल, सिक्स्थ नंबर पे है एसएससी स्टेनोग्राफर, सेवेंथ नंबर पे है यूपीएससी एससीआरए और एट्थ नंबर पे हमने जाना रेवेन्यू डिपार्टमेंट जॉब के बारे में, नाइन्थ नंबर पे आपका है UPSC NDA national defence academy और दसवां हमने जाना railway department, railway group C और ग्रुप डी के बारे में। तो thank you so much for watching this video. अगर आपको हमारी ये वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलते रहेंगे और आप हमारी सभी वीडियोस देख पाएंगे। Thank you so much for watching this video.